हम सभी लोग जानते हैं कि दो तरह के ग्रहण लगता है, एक होता है सूर्य ग्रहण और एक होता है Chandra grahan। लेकिन इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Chandra grahan क्यों लगता है और कैसे लगता है। तो चलिए इस रहस्य को हम लोग समझते हैं। तो देखिए, यह तो हम सभी लोग जानते हैं कि सौरमंडल में जितने भी ग्रह हैं सभी ग्रह सूर्य की चारों ओर चक्कर लगाते हैं। क्या करते हैं तो सौरमंडल में जितने भी ग्रह हैं सभी ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। और ग्रह के चक्कर कौन लगाता है? तो ग्रह के चक्कर ग्रह का उपग्रह लगाता है। ठीक इसी तरह से पृथ्वी का भी एक उपग्रह है और पृथ्वी का उपग्रह कौन है? तो पृथ्वी का उपग्रह है चंद्रमा। तो देखिए, सूर्य की चारों ओर चक्कर लगाती है पृथ्वी और पृथ्वी की चारों ओर चक्कर लगाता है चंद्रमा। ठीक, तो इस दौरान क्या होता है कि एक समय ऐसा आता है कि चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आ जाती है, जिससे क्या होता है कि सूर्य का प्रकाश जो है चंद्रमा पर नहीं पड़ पाता है और इसी को कहते हैं Chandra grahan। जी हाँ, चंद्रमा और सूर्य के बीच में जब पृथ्वी आती है तो सूर्य के प्रकाश चंद्रमा पर नहीं पड़ पाता है, जिसे कहा जाता है Chandra grahan। अब यह देखिए, Chandra grahan जो होता है वह आंशिक रूप से भी होता है और पूर्ण रूप से भी होता है। कहने का मतलब कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जब चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आती है तो सूर्य के कुछ प्रकाश चंद्रमा पर पड़ता है, जिसे आंशिक रूप से Chandra grahan लगना कहा जाता है, ठीक, या अर्ध Chandra grahan कहा जाता है। और कभी-कभी ऐसा होता है कि जब चंद्रमा और सूर्य के बीच में पृथ्वी आती है तो चंद्रमा पर सूर्य का जरा सा भी प्रकाश नहीं पड़ता है, जिसे पूर्ण रूप से Chandra grahan लगना कहा जाता है।